सबसे पहले अपना वेट कितना आने वाला है तो फ्रेश होने की बाद में अपना वेट कितना आने वाला है तो मेरा वेट आया थे अब आपको पहले वीडियो में दिखा दिया है मैं सो चल अब भी बता दू और चलते हैं तो यहां में आप टी इस्पून डेसी घी लिया था और यह अंड़े हैं अज मैं एससी वाइट पाइट ले जर्दी नहीं ले रही क्योंकि आकर बहुत जादा दुख रही हैं किसी न बलस चाहिए और नहीं तो चाहिए आपने की में डेकपोंकि बसे कहते हैं आदत जो है वह है और मंटी ग्रेइन प्रेट ना मैंने कुछ इस तरीके से देशिगी में सेख लिए तब ही मुझे डिप करके आदत है बच्पन से खाने की क्या कुरूं आदत चुटती नहीं लेकिन ये क्या है चाय भी तो पीते हैं उसमें डिप कर लो खालो ह है और हैल्दी तो है ना हैल्दी होना चाहिए और यह रहा शुगर फ्री का पोडर जो इसमें में चाय में एट करती हूं और चलो मिलती हूं अभी आपसे मिन मौनिंग इसनेक में तब तक के लिए बाइए चलो में मौनिंग इसनेक का चाय में हो गया है दुकी और खुशी हम दोनों साथ में वेट लोग जर्नी कर रहे हैं आपको पता होगा आप मेरी वीडियो देख रहे होंगे पहले तो जी आज हम वीडियो में नहीं आएं क्यूंकि हमारी आखे बहुत जादा दुख रही है इसलिए तो आज में क्या ले रही हूं और दुकी क्या ले रही है में बताती हूं हम ले रहे हैं आज घ्रीम टी और भीगे हुए बढ़ाम रात को भी गौन दियते मेंने वह नमें अक्सा है कि बूल जाती हूं रात को भी गोना तो चलो जी हमने कंट्री डिए से कुछ अब भी सब्सक्राइब करना पड़ेगा हम भी सब्सक्राइब लादेते यह बहुत बड़ा रोले तो जी है मैंने चीया सीट्स में थी चीनी और पमकिन सीट्स हैं जो के मैं आगे एक अपने डाइट में प्रोटीन बहुत है इसमें और यह रॉक्सोल्ट है इसकी सबसे अच्छी बात क्या होती है आप इसे रात में ले सकते हैं और मैंने वह मंगवाया था जवार का इन्होंने सीट भो भेज दिया पता निक्या क्या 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 थे इसको पीछना पड़ेगा तब जाक्या बनेगा लांच की दरब चल देते हूं मैंने और पनीर दो को घर का कित अच्छी डिजाइन बनकर आया तो बस दुख्योड खुशी अपना बना ली हूं तो मैंने गारा था थोड़ा से हाफ टी स्पून जादा नहीं अगर आप लोग भी न तब ही चल जाएगा तो मैंने उसमें श्रीमला मिर्च और अनिन डाल दी और यह मैं खाया थी तो यकिन करना है अब आप खाऊगा नहीं बहुत फिलिंग वाला ऐस लगएगा अगर आप समोरीगेनो डाल दोगे न बहुत बढ़ी है तो यहाला सैंड़िच में इस तरीके से बना के बहुत जादा खाती हूं जल्दी बन जाता है ना तो पस क्या करना है व ब्रेट के बीच में रख दूंग जितनी भी स्टफिंग तियार करी है मैंने इसके बीच में रख के अगर अच्छा आपके पास जैसे सैंड़िच में कर नहीं है तो आप इसे पैन पे भी गर सकतो तो वह भी बहुत अच्छा सोगा क्रीस पे होगा तो लेकिन मैं यहां पर यह इस खाने के बाद क्योंकि मैं यही जाधा खाना पहसंन करते हूँ मुझे मालूमें इसको खाने के बात कैसा लगता है आप ट्राइए करना और मुझे में ज़रूर बताना आपको यह वाला सैंडविच कैसा लग है इसका टेस्ट कैसा लगा अच्छा एक चीज़ हो दे आज अगर आप मोर्निंग में देख रहा हो मेरी वीडियो तो यही अपने लंच में ले ना मज़ा जाएगा बहाँ जादा और कोई इतना ताम जाम भी नहीं है कि बहुत ताम जामें इसमें बहुत असानी से बन जाता है चलो चलते हैं इवनिंग स्नैक में मैंने आज माल्ट कहलो ओरेंज कहलो या किनुवा केलो मैंने समझ मिनियादा बही चीज़े तो फिर मैं थोड़ा सर्च करा उएशेरा से पूछा तो फैसल ने बताया यह हें माल्ट किनुवा माल्ट र oxidation के दादण होते हैं और किनुवा जो जोता है न औरेंज का बाप हगता है तो सारी टिन तो प्लीज वीडियो लाइक कर देना शेयर भी कर देना और शेचे कमेंट्स करना मैं मोटिवेट होती हूँ चलिए नेक्स वीडियो मिलती हूँ तब तक लिए बाबाई चेके